हे गाइस, क्या कर रहे हो सबके सब। I hope कि आप लोग मेरी वीडियो का वेट कर रहे होंगे। एंड गाइज, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्री फायर में आने वाले कुछ न्यू इवेंट्स एंड अपडेट्स के बारे में। आपको पता होगा गेम के अंदर न्यू इवोल्यूशन गन आने वाला है, तो कौन सा न्यू इवोल्यूशन गन आने वाला है गेम के अंदर एंड कब तक आपको वो गन देखने को मिलेगा उसके बारे में बात करने वाले हैं। एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे लीक्स एंड अपडेट्स मिल गए होंगे। फ्री फायर एक न्यू कोलेब्रेशन करने वाला है वन पंच मैन के साथ। एक हीरो है, एक सुपर हीरो है वन पंच मैन, तो उस कोलेब्रेशन के बारे में बात करने वाले हैं। एंड हमारा वन पंच मैन को लेके एम एटीन एटी सेवन का एक न्यू स्किन आने वाला है, तो वो स्किन आपको दिखाने वाला हूँ कैसा स्किन होने वाला है एंड कब तक आपको गेम के अंदर देखने को मिलेगा उसके बारे में बात करने वाले हैं। एंड गाइज, यहाँ पे आपको कुछ ग्लो वॉल इवेंट देखने को मिलेंगे, जहाँ पे आपको चार से पाँच ग्लो वॉल में से एक ग्लो वॉल बिल्कुल फ्री का मिलने वाला है, तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। एंड साथ ही साथ आपको पता होगा हमारा New incubator आने वाला है, क्रिमिनल कॉस्ट्यूम आने वाले हैं। तो मुझे क्रिमिनल जो ब्लूप्रिंट है, जो क्रिमिनल कॉस्ट्यूम का जो ब्लूप्रिंट लगने वाला है वो ब्लूप्रिंट मुझे देखने को मिला, तो मैं आपको दिखाने वाला हूं। एंड साथ ही साथ आपको इमोट फ्री में मिल सकते हैं एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको टी शर्ट इवेंट देखने को मिल सकते हैं। आपको पता होगा हमारा जो सोकर जर्सी है वो इवेंट आपको देखने को मिल सकते हैं। एंड हमारा यहाँ पे न्यू मैप आने वाला है, तो उसका डिटेल्स आपको देने वाले हैं, कब तक आपको मैप देखने को मिलेगा एंड कितने दिन तक गेम के अंदर मैप रहने वाला है, ठीक है। तो बहुत सारे लीक्स एंड अपडेट्स हैं एंड बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। कुछ रिवॉर्ड आपको बिल्कुल फ्री में मिलने वाले हैं एंड कुछ अपडेट ऐसे हैं जिनके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वीडियो के साथ बने रहना, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, बिल्कुल भी स्किप करके मत देखना। लेकिन यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन रखा करो, ताकि हम जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करते हैं तो एग्जैक्ट वो वीडियो आप तक पहुंच जाती है, ठीक है। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करेंगे। सो गाइस, यहाँ पे हमारा फर्स्ट ऑफ ऑल इवेंट निकल के आता है, हमारा अपडेट निकल के आता है वन पंच मैन को लेके। फ्री फायर का जो न्यू कोलेबोरेशन होने वाला है वन पंच मैन को लेके, तो यहाँ पे मुझे एक लोगो देखने को मिला जिस पे लिखा हुआ है वन पंच मैन। अब यहाँ पे फ्री फायर ने किससे रिलेटेड, किस चीज़ से रिलेटेड या फिर किस कारण के रिलेटेड यहाँ पे फ्री फायर ने वन पंच मैन के साथ कोलेबोरेशन किया वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन भाई साहब यहाँ पे वन पंच मैन का लोगो निकल के सामने आया एंड यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप वीडियो स्क्रीन पे देख सकते हो। अब क्या कुछ इस कोलेबोरेशन में होने वाला है, क्या कुछ नहीं होने वाला वो तो मैं आपको नहीं बता सकता, बट यहाँ पे बहुत सारे रिवॉर्ड यहाँ पे वन पंच मैन के आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसा कि मनी हीस्ट रिवॉर्ड आपको देखने को मिले थे, मनी हीस्ट आइटम आपको देखने को मिले थे, जैसा कि अभी पिछले वीक में यहाँ पे क्रोनो इवेंट चल रहा तो ऐसे ही कुछ रिवॉर्ड्स आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं, कुछ आइटम यहाँ पे वन पंच मैन के आ सकते हैं, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट इवेंट निकल के आता है, नेक्स्ट अपडेट निकल के आता है वन पंच मैन को लेके। यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला कि वन पंच मैन का एम एटीन एटी सेवन का न्यू स्किन आपको देखने को मिल सकता है, तो ये स्किन कुछ ऐसा होने वाला है। एंड भाई जब वन पंच मैन के साथ फ्री फायर का कोलेबोरेशन हो जाएगा तब आपको ये स्किन देखने को मिल सकता है। जैसा कि हर कोलेबोरेशन के साथ सारे रिवॉर्ड्स डाले जाते हैं, सारे आइटम्स डाले जाते हैं, तो एम एटीन एटी सेवन का एक न्यू स्किन आने वाला है और ये वन पंच मैन स्किन होने वाला है। तो आप comment करके बताओ आपको ये स्किन कैसा लगा, एंड अगर ये स्किन गेम के अंदर आता है तो क्या आप ये स्किन लेना पसंद करोगे या फिर नहीं लेना पसंद करोगे, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट अपडेट निकल के आता है वन पंच मैन के फिस्ट स्किन को लेके। आपको पता होगा अभी रिसेंटली गेम के अंदर फिस्ट स्किन भी डाल दिया गया, जहाँ पे एक फिस्ट स्किन अवेलेबल है गेम के अंदर। तो यहाँ पे वन पंच मैन कोलेबोरेशन के बाद एक और स्किन आपको देखने को मिल सकता है, फिस्ट स्किन आपको एक और देखने को मिल सकता है। एंड कैसा वो स्किन होने वाला है वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कैसा स्किन होने वाला है। बाकी आप comment करके बताओ क्या आप वन पंच मैन कोलेबोरेशन को लेके इंटरेस्टेड हो या फिर नहीं हो, आप मुझे comment करके बता सकते हो, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट अपडेट निकल के आता है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि न्यू इवोल्यूशन गन आने वाला है। तो मैं आपको बता दूं न्यू इवोल्यूशन गन होने वाला है स्कार, जहाँ पे आपको पता होगा हमारा जो स्कार है वो न्यू इवोल्यूशन गन आने वाला है। एंड ये गन कुछ इस तरीके का होने वाला है। और जैसे कि आपको पता होगा अभी गेम के अंदर एके का न्यू स्किन आया था ब्लू फ्लेम ड्रेको, जो इवोल्यूशन गन था। फिर उसके बाद यूएमपी का स्किन आया, उसी के बाद यहाँ पे हमारा न्यू स्कार का इवोल्यूशन गन आने वाला है। एंड ये गन कुछ इस तरीके का होने वाला है। बाकी आप comment करके बताओ क्या आप इस गन स्किन में इंटरेस्टेड हो या फिर नहीं हो, और अगर ये गेम के अंदर आ जाता है जल्दी ही तो क्या आप इस गन को लेना पसंद करोगे या फिर नहीं पसंद करोगे, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट अपडेट तो नहीं है, नेक्स्ट इवेंट निकल के आता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला था कि कुछ यहाँ पे आपको ग्लोबल इवेंट देखने को मिल सकता है, जहाँ पे आपको बहुत सारे ग्लोबल के स्किन देखने को मिलेंगे जो गेम के अंदर ऑलरेडी अवेलेबल है। लेकिन उन ग्लोबल के स्किन में से आपको एक ग्लोबल का स्किन आपकी पसंद का बिल्कुल फ्री में मिल सकता है अगर ये इवेंट इंडियन सर्वर में आता है। लेकिन इन ग्लोबल के स्किन को लेने के लिए यहाँ से आपको एक ग्लोबल की स्किन को लेने के लिए एक टोकन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर ये इवेंट इंडियन सर्वर में आता है तो आपको एक टोकन की ज़रूरत पड़ेगी, जिस टोकन के लिए आपको रिजर्वेशन करना पड़ेगा, रिजर्व करना पड़ेगा। जो भी होता है इवेंट आने से पहले उस टोकन के लिए आपको रिजर्व करना पड़ेगा और फिर उसके बाद आपको वो टोकन मिल जाएगा। उस टोकन के बदले आप इजीली एक्सचेंज कर सकते हो वहाँ से ग्लोबल को। लेकिन याद रहे अगर ये same to same event India के अंदर आता है, इंडियन सर्वर में आता है, तो आपको एक ही ग्लोबल फ्री का मिलने वाला है। बाकी आप comment करके बता सकते हो क्या कोई ऐसा इवेंट FREE FIRE में यहाँ पे इंडियन सर्वर में देखने को मिल सकता है या फिर नहीं मिल सकता है। वैसे चांसेस है 50%, बाकी यहाँ पे 50% हम कुछ भी नहीं कह सकते। और उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट इवेंट निकल के आता है। आपको पता होगा गेम के अंदर रिसेंटली क्रोनो कैरेक्टर को डाला गया, तो क्रोनो कैरेक्टर के जो बंडल्स हैं, जो इमोट है, उसका इवेंट आपको देखने को मिल सकता है। भाई यहाँ पे इमोट इवेंट आपको देखने को मिल सकता है, जहाँ पे आपको इमोट फ्री में भी मिल सकता है। बाकी यहाँ पे इवेंट में तो अभी क्रोनो कैरेक्टर का जो इवेंट, जो इमोट है, क्रोनो का जो इमोट है, फुटबॉल इमोट, वो तो अभी एक इवेंट में भी देखने को मिला था। कौन सा इवेंट है वो मुझे याद नहीं है, बट यहाँ पे हो सकता है कि कुछ आपको फ्री के इमोट का इवेंट भी देखने को मिले। बाकी यहाँ पे आपको क्या लगता है आप comment करके बता सकते हो। एंड गाइज ये जो इवेंट है, जो इवेंट कंफर्म होता है वो मैं आपको बता दूंगा। जो इवेंट आने के चांसेस होते हैं वो यहाँ पे आने के चांसेस ही होते हैं, मैं अपनी तरफ से नहीं बता सकता। और जो अपडेट है वो कंफर्म ही होते हैं, जो मैं आपको बता रहा हूँ वो कंफर्म होते हैं। बाकी यहाँ पे आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते। जो अपडेट एंड इवेंट कंफर्म होते हैं वो मैं आपको अपने मुंह से बता देता हूँ कि ये इवेंट या फिर ये अपडेट गेम के अंदर आने वाला है। उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट इवेंट निकल के आता है सोकर रॉयल जर्सी को लेके। एंड आपको पता होगा अभी रिसेंटली मतलब 2-3 महीने पहले हमारे गेम के अंदर कुछ सोकर जर्सी भी डाले गए थे, जो वापस से कभी ना कभी किसी रॉयल में डाल दिए जाते हैं या फिर किसी इवेंट में डाल दिए जाते हैं। तो यहाँ पे मैं भी न्यू ईयर पे आपको वापस से ये जर्सी देखने को मिल सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास नहीं है एंड बहुत सारे लोगों के पास है, तो ये इवेंट भी आपको देखने को मिल सकता है। उसी के साथ यहाँ पे हमारा नेक्स्ट इवेंट निकल के आता है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो स्टार्ट होने से पहले ही बताया था कि भाई हमारा क्रिमिनल जो कॉस्ट्यूम है, क्रिमिनल जो इंक्यूबेटर है गेम के अंदर आपको वापस रिटर्न देखने को मिलेगा। तो उसका यहाँ पे मुझे एक ब्लूप्रिंट देखने को मिला, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको डीनो ब्लूप्रिंट देखने को मिलेगा, उसी के बाद यहाँ पे आपको क्रिमिनल ब्लूप्रिंट देखने को मिलेगा एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको तरह तरह के ब्लूप्रिंट देखने को मिलेंगे। मतलब जितने भी पुराने इंक्यूबेटर है आपको यहाँ पे सारे ब्लूप्रिंट देखने को मिलेंगे। एंड इस चीज़ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे जो क्रिमिनल इंक्यूबेटर है वो वापस आ सकता है। और जैसा कि मैंने अपनी कल वाली वीडियो में भी बोला था कि भाई अभी आपको 2 से 3 इंक्यूबेटर का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे हमारी वीडियो एंड होती है। एंड गाइज मैं आपको बता दूं आज की वीडियो में टू नाइट अपडेट नहीं है। अगर आप लोगों की डिमांड आती है, अगर इस वीडियो पे 5000 लाइक जाते हैं और आप लोगों के comment आते हैं कि भाई अपनी वीडियो में टू नाइट अपडेट भी ऐड करो, यानी कि हमें अपनी वीडियो में टू नाइट अपडेट के बारे में भी बताओ कि आज रात 12 बजे गेम के अंदर क्या आने वाला है। अगर आप लोगों की डिमांड आती है तो मैं वो पार्ट वीडियो में ऐड करूंगा, नहीं तो भाई उसकी ज़रूरत नहीं है। वैसे मैं कम्युनिटी पोस्ट भी कर सकता हूं कि आज रात 12 बजे क्या आने वाला है। बाकी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, ठीक है। तो I hope like this video and don't forget to subscribe. तो चलो यार, बाय बाय।